तो हाई अवरिवन और वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल पिछले कुछ वीडियो में हमने पढ़ा था अबाउट सम् रिलिजिज परस्नेलिटीज ऑफ कश्मीर जिसमें हमने शाय हमदान के बारे में पढ़ा था ललड़त के बारे में पढ़ा था बाबा जैनुदीन वली के बारे में पढ़ा था तो आज के इस टॉपिक में हम पढ़ते हैं अबाउट मीर सईद अली हमदानी और हमजा मखदूम के बारे में तो जो मीर सईद अली हमदान तीन विजट किए है कश्मीर में बट जो नोने विजट किये तीन बार तो उसका כश्मीरी लोगों पर तो काफी इन्फॉलेंशल परसन थे वो और उनने बहुत जगाओं पर टरवल कि हैenergy हूँ कि वहाँ कि लोगों के पास जो मुस्लिम जो लोग थे एरान से अरब से तो उनके पास जो knowledge होता था वो चाहते थे कि हम लोग उन तक पहुँचाएं वो जो message है जो उनके पास इल्म है वो लोग उन तक पहुँचाएं और उनने वही क्या वो पूरी वर्ल्ड घुमे और कश्मीर भी आये और यहां पे भी उन्होंने अपना यह प्रीच किया तो सूफी सेंट थे वो पॉइट थे स्प्रिचुल टीचर थे वो तो जब वो इरान से यहां पे आए तो उन्होंने अपने साथ 700 फॉलौवर्स भी साथ लाइए यहां पे तो अगर हम बात करेंगे कि किस साल वो आए यहां पे तीन साल आए क्योंकि इंपोर्टेन है क्योंकि एक्जाम यह पूछा जा सकता है so first आए वो 1372 AD में छीक है फिर उसके बाद आए वो 7 साल बाद 1379 में फिर उसके बाद आए वो 1383 में फिर 1384 में उनकी death हो جाती है तजाकिस्तान में उसके बाद क्यूंकि 13 जब last time थरड विजिट उनने कश्मीर में किया तो उसके बाद उनकी जो सहत है वो काफी खराब रहने लगी फिर वो तजाकिस्तान गए तो वहाँ पे उनकी डेथ होगी तो वहाँ पे ही उनको दफनाया गया लेकिन उनका श्राइन है वो कश्मीर में बनाया गया तो अगर हम बात करेंगे कि इनको किन नामों से जाना जाता है कि ये भी एक्जाम में पूछा जा सकता है कि इनको किस नाम से जाना जाता है या फिर ये नाम जो है किस रिलिजिस स्कॉलर को बोला जाता है तो इनको शाह हमदान शाह हमदान का मतलब होता है किंग अफ हमदान क ब्लॉंग करते थे एरान से तो इसलिए इनका नाम रखा पड़ा शाह हंदार अमीर कबीर भी इनको बोलते थे अली सानी तो ये तीन के नाम है सो और एक इmpστर बात ये कि इरान का जो क्राफ्ट था वी उन्हें उन्हें अपने साथ लाया एक तो गया पी तो जो प्रणे रिलिजश ठीप्ट पहला जिक अवी तासथ उन्हें विशान आलए लिक उत्सक्द事 कि पर बात करोंगे पेपर माश्य एरान का क्राफ्ट है तो वह भी एरान से ही आया है कश्मीर में तो बहुत सरी सिमिलारिटी तीरण की और कश्मीर की तो एक और इंप्र Western चीज़ की उन्होंने एक भूक की ती जिसका नाम है जखीरतुलमुल्क तो यह भी इंपॉटंट यह हाँ और एक बात सो उसके बाद हम बात करेंगे हम सब मकदूम के बारे में हम सब मकदूम जो थे वो कश्मीर के ही थे कश्मीर में उन्होंने जनम लिया था सोपोर में एक गाउं है तुज्जर वहां पे उन्होंने जनम लिया था और डिस्टिक 12 मुला में आता है और इनका जो जनम हुआ था वो 1494 में हुआ था और इनकी डैथ हुई थी 1576 में तो एक सूफी मिस्टिक स्कॉलर थे स्पिरिच्वल टीचर थे और इनको किन नामों से बुलाया जाता महभूबल आलम सुल्तान अरफी तो ये भी एक्जाम में पूछा जा सकता है किन नाम से बुलाया जाता है ये जो नाम है ये किन स्कॉलर का है तो महभूबल आलम means loud by all और सुल्तान अरफीन which means king of those who know God ठीक है फिर 82 जब 82 की उमर्मेंट की डैथ हो जाती है 1594 में सारी 1576 में हरी परबत cchmIR का लोग तो काफी important शराईन है कश्मिरिका तो लोग विजट करते है वहत सारे मतलब लोग मांते हैं ज्यारतों को भाँ पे वहत्व्क जहारत की ज्यारत दो काफी important जो है पिल्ग्रिम center कश्मिर का ये थे अबाउट इस वीडियो में इतना ही तो नेक्स वीडियो में हम इंशाला पड़ेंगे about formation of Indian constitution and thanks for watching this video